बाइबल की दस आग्याएं हमें कहती है हत्या ना कर परन्तु ईश्यू मसी कहते हैं कि यदि तुम किसी से क्रोधित हो और उसे मुर्ख या पागल कहते हो तब तुमने उसे अपने हृदय में मार दिया है परमेश्वर हमें अपने पडोश्यों से प्रेम करने को कहते हैं लेकिन हमारा पडोशी कौन है? हमारा पडोशी कोई भी हो सकता है जिन से हम संबंद रखते हों हो सकता है हमारे मित्र, हमारे साथ काम करने वाले लोग, माता पिता, भाई बहन और वे लोग जिन से हम मिल चुके हैं या भोविश्य में मिलेंगे परमेश्वर ने हमें उनसे अपने समान प्रेम करने को कहा है और बाइबल कहती है यदि कोई कहे कि मैं परमेश्वर से प्रेम करता हूँ और अपने भाई बहन से नफरत करता हो तो वह वैक्ती जूटा है यदि हम उनसे प्रेम नहीं कर सकते जिनको हम देखते हैं तो उस परमेश्वर से हम कैसे प्रेम कर सकते हैं जिनको हमने देखा नहीं है और परमेश्वर ने आग्या दी है कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं वे आपस में भी प्रेम रखें इसलिए आए एक दूसरे से प्रेम रखें एक दूसरे की आदर करें और शांती और आनंद से जिएं या परमेश्वर की वानी है